हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका learn hub यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा नाम है रोहित गुप्ता और cutting process and machining tools के पार्ट टू में मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ लेक्चर एट। तो ये पहले, इससे पहले लेक्चर में मैंने आपको टूल लाइफ, जो कि टेलर्स टूल लाइफ इक्वेशन होती है, वी टी की power N equal to C, ये टूल लाइफ पूरा पढ़ाया, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी लगवाए। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया economics of machining. Economics of machining में दो क्राइटेरिया होते हैं, पहला मिनिमम कॉस्ट क्राइटेरिया और दूसरा मैक्सिमम production क्राइटेरिया। दोनों के बारे में मैंने आपको डिटेल में पिछले लेक्चर में पढ़ा दिया है। तो तीसरा चीज़ जो आज आ रहा है वो है tool material. तो बेसिकली tool materials मतलब ये हुआ कि जो हम कटिंग में टूल यूज़ करते हैं वो किस मटेरियल का बना होता बना होगा। तो अगर वो डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स का बना होता है, जैसे कि मान लीजिए कोई मेरा वर्क पीस है वो बहुत ही हार्ड है, तो उसके लिए tool material जो टूल यूज़ करेंगे उसका मटेरियल्स भी थोड़ा हार्ड होना चाहिए या कैसा होना चाहिए वो हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। और अगर वर्क पीस सॉफ्ट है तो कैसा टूल यूज़ करना चाहिए, उसमें कौन सा मटेरियल का टूल बेसिकली यूज़ करना चाहिए जिससे कि टूल टूल की लाइफ भी अच्छी हो और economics of machining जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं वो सेटिस्फाई करें, मतलब टूल लाइफ उसकी ज़्यादा से ज़्यादा हो और machining टाइम कम से कम लगे और machining कॉस्ट भी कम लगे। तो ऐसा मटेरियल्स हम लोग चूज़ करते हैं according to the work piece. तो आज हम लोग उसी के बारे में पढ़ेंगे कि tool materials कौन-कौन से मटेरियल से बना हो सकता है और उस मटेरियल्स की क्या पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होती हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे carbon steel टूल के बारे में। सबसे पहले देखते हैं tool material. तो आइडियल tool material कौन सा होता है जो मेटल को रिमूव करे without getting deform at various speed and temperature range. मतलब कटिंग में क्या होता है कि आप उसको जो कटिंग वेलोसिटी है उसको बार डिफॉर्म करते हैं, मतलब उसको चेंज करते हैं, कभी कम स्पीड में चला रहे हैं, कभी ज़्यादा स्पीड में चला रहे हैं, तो उसी की वजह से जो टेम्परेचर जनरेट होता है या हीट जनरेट होती है वो कम ज़्यादा होती रहती है। तो tool material हमेशा ऐसा होना चाहिए कि डिफरेंट डिफरेंट स्पीड और डिफरेंट डिफरेंट टाइम रेंज के अनुसार वो मेटल चेंज मत हो, मतलब डिफॉर्म ना हो, तो हमारा जो टूल है उसका शेप वैसे का वैसा ही रहे, वो डिफॉर्म नहीं हो। तो ऐसा tool material हमको यूज़ करना चाहिए। तो properties of ideal tool, ideal tool की प्रॉपर्टीज़ के अगर देखिया जाए तो क्या क्या होता है। रेड हार्ड हार्डनेस, मतलब कि ये प्रॉपर्टी है उस मटेरियल की जो हार्ड हाई टेम्परेचर को विथ स्टैंड कर सकता है विदाउट डिफॉर्मेशन। जो मैंने अभी आपको बताया कि ऐसा मटेरियल यूज़ करना चाहिए जो डिफॉर्म ना हो डिफरेंट स्पीड और डिफरेंट टेम्परेचर में। तो ये एक प्रॉपर्टी है red hard hardness. Red hard का मतलब जब भी हम किसी चीज़ को गर्म करते हैं तो वो रेड हॉट तक पहुँच जाता है। तो इसीलिए रेड हार्ड का मतलब है जब वो रेड हार्ड हो जाए, मतलब इसका हाई टेम्परेचर पे भी हार्डनेस अच्छी हो, इसका मतलब वो डिफॉर्म ना हो कब, हाई टेम्परेचर पे। तो रेड हार्ड हार्डनेस वही होता है कि जो हाई टेम्परेचर पे विदाउट डिफॉर्मेशन विथ स्टैंड कर सके। दूसरा है टूल वियर रेसिस्टेंट, मतलब कि जो हमारे, जो हम जब हम टूल कटिंग करते हैं टूल से तो जो वो वियर आउट मटेरियल ना हो, तो वो कहलाता है टूल का वियर रेसिस्टेंस। जो मैंने आपको पढ़ाया था क्रिएटर वियर और फ्लैंक वियर, वो ना हो तो वो कहलाता है टूल वियर रेसिस्टेंस। वियर का मतलब है उसके सरफेस का मटेरियल रिमूव हो जाना और रेसिस्टेंस का मतलब है उसको रोकना। तो टूल का मटेरियल ऐसा होना चाहिए कि जो सरफेस का मटेरियल है वो बाहर ना जाए, वो ख़राब ना हो, टूल जिससे कि ख़राब ना हो। तो ये टूल वियर रेसिस्टेंस होना चाहिए टूल। तीसरा टफनेस, टूल में टफनेस तो होनी ही चाहिए, अदरवाइज़ टूल जल्दी से टूट जाएगा। मतलब अगर इम्पैक्ट लोडिंग टूल पे आ गई तो टूल टूटने का टूट सकता है, इसलिए इसको टफनेस अच्छी होनी चाहिए। हाई थर्मल कंडक्टिविटी, ये भी बहुत ज़रूरी प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने अभी पढ़ा था कि जब कटिंग होती है तो हीट जनरेट होती है टूल और चिप के बीच में और टूल और वर्कपीस के बीच में। तो अगर हाई थर्मल कंडक्टिविटी नहीं होगी तो जो हीट जनरेट हो रही है वो कंडक्ट होके बाहर नहीं जा पाएगी, तो ठीक है, वो एक जगह एक्युमुलेट हो जाएगी और जिसकी वजह से हमारा टूल ख़राब हो सकता है, इसलिए उसकी हाई थर्मल कंडक्टिविटी होनी चाहिए। High specific heat, specific heat भी हाई होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है? स्पेसिफिक हीट क्या दिखाता है कि कितनी हीट की ज़रूरत होगी उसका एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चेंज करने में। तो अगर स्पेसिफिक हीट कम होगी तो थोड़ी सी हीट अगर जनरेट हो रही है उसी की वजह से टूल का टेम्परेचर चेंज हो जाएगा और जब इसका टेम्परेचर चेंज हो जाएगा तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए अगर इसकी हाई स्पेसिफिक हीट हो गई तो हम कितना भी हीट इसको प्रोवाइड करेंगे इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। जबकि होगा, अगर स्पेसिफिक हीट ज़्यादा है तो ज़्यादा हीट की ज़रूरत पड़ेगी उसको एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चेंज करने में, तो इसकी वजह से उसका टेम्परेचर कम राइज होगा। और low thermal expansion coefficient, thermal expansion coefficient I hope कि आप जानते ही होंगे कि हीट की वजह से उसमें डिफॉर्मेशन आ जाता है। जैसे सोम में आपने पढ़ा होगा कि अगर हम किसी मटेरियल में फोर्स लगाते हैं या तो स्ट्रेस लगाते हैं तो वो डिफॉर्म होने लगता है। तो एक तो होता है वो स्ट्रेस वाला डिफॉर्मेशन और दूसरा होता है थर्मल डिफॉर्मेशन। अगर हम किसी मटेरियल को गर्म करते हैं तो भी वो एक्सपेंड करता है, तो वो एक्सपेंशन कोफिशिएंट कम होना चाहिए, जिससे कि हम अगर किसी चीज़ को गर्म भी करें तो वो उसको एक्सपेंड ना करे, बहुत कम से कम करे, तो वो भी इसलिए वो लो होना चाहिए। तीसरा, केमिकल स्टेबल होना चाहिए, मतलब कि अगर हमारा मटेरियल किसी मटेरियल में जैसे ग्रीस, लुब्रिकेशन, ऑयल वगैरह लगे रहते हैं तो उसकी वजह से जो टूल है वो ख़राब ना हो, तो केमिकल स्टेबल भी होना चाहिए। कॉस्ट तो लो होनी ही चाहिए, otherwise economy economics of machining बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी। इजी फैब्रिकेशन, फैब्रिकेशन बहुत इजी होना चाहिए, अदरवाइज़ उसकी अल्टीमेट कॉस्ट बढ़ जाएगी टूल को बनाने के लिए, तो हमें टूल महँगा मिलेगा। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी लो होना चाहिए, अदरवाइज अगर ये कम नहीं हुआ तो क्या हो जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कम नहीं हुआ तो जो हमारे टूल और वर्क पीस के बीच में या टूल और चिप के बीच में जो हीट जनरेट है वो बढ़ जाएगी और साथ में वियर के भी चांसेस बढ़ जाएँगे। लास्ट है high Young's modulus. Young's modulus भी हाई होना चाहिए जिससे कि टूल का स्ट्रेंथ अच्छा रहे। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि ये सब प्रॉपर्टी टूल्स में क्यों होनी चाहिए। और तो शुरू करते हैं आज का टूल जो कि है कार्बन स्टील टूल। पहला ही टूल जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं वो की है कार्बन स्टील टूल। जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है कार्बन स्टील, तो स्टील में कार्बन का तो परसेंटेज होता ही है। तो टूल बनाने के लिए अगर हम कार्बन स्टील टूल यूज़ करेंगे तो उसमें 0.2 से 1.5 परसेंट तक कार्बन यूज़ करते हैं। और ठीक है, और कार्बन स्टील टूल का यूज़ हम लोग लो स्पीड ऑपरेशन में करते हैं। और ये टूल बनता कैसे है? ये टूल बनता है फॉर्जिंग ऑपरेशन से, ठीक है। और इसकी स्पीड मैंने बताई थी, लिमिटेड स्पीड होती थी टेन मीटर पर मिनट। और कटिंग एबिलिटी और टेम्परेचर रेंज इसका 200 से 250 डिग्री सेल्सियस तक रखते हैं। तो कार्बन स्टील टूल में सबसे पहले आपको ये की चीज़ ये याद रखनी है कि इसमें कार्बन परसेंटेज 0.2 से 1.5 परसेंट तक रह सकता है, पहली चीज़। दूसरा, इसका यूज़ करते हैं लो कटिंग स्पीड में, लो कटिंग स्पीड ऑपरेशन में, दूसरी चीज़ हो गई।
तीसरी चीज़ इसका हम लोग बनाते हैं फॉर्जिंग से बनाते हैं। और चौथा हो गई इसकी 200 से 250 से डिग्री सेल्सियस तक इसका यूज करते हैं। और आजकल हम लोग इसका यूज कर रहे हैं हार्ड ड्रिल बनाने में, गिगल बनाने में, ब्लेड बनाने में। तो ये सब टूल ही हैं। तो इन टूल्स को बनाने के लिए हम लोग carbon steel tool, carbon steel का यूज़ करते हैं, इसलिए ये टूल carbon steel tool की कैटेगरी में आते हैं। और कुछ Machining, सॉफ्ट मटेरियल की Machining के लिए भी हम लोग carbon steel tool का यूज़ करते हैं, जैसे कि एल्यूमिनियम, ब्रास और वुडन। इन तीनों के लिए याद रखिएगा कि हम लोग सॉफ्ट मटेरियल जैसे एल्यूमिनियम, ब्रास और वुडन के लिए हम लोग carbon steel tool का यूज़ करते हैं Machining के लिए। तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा कि हम लोग किस टूल का यूज़ कहाँ करते हैं और टूल्स में कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको कुछ और टूल्स बताऊंगा कि जो इससे अच्छे टूल होते हैं और मटेरियल्स, उससे हम लोग अगर टूल बनाएंगे तो हमारा क्या-क्या प्रॉपर्टी और अच्छी होंगी और उसका वर्किंग कंडीशन क्या-क्या होगी। तो अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और मुझे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।